Hello friends, welcome to Mech Study Pro. आज के इस वीडियो में हम lathe machine के ऊपर स्टडी करेंगे। पिछले वीडियो में भी हमने lathe machine और उसके पार्ट्स की स्टडी की थी, उसी डिस्कशन को हम इसमें फर्दर आगे बढ़ाएंगे। यदि आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, आप उस पर क्लिक करके पहले उस वीडियो को देख सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए बात करते हैं लेथ के क्लासिफिकेशन की। तो हमारा जो लेथ होता है वो दो टाइप से क्लासिफाइड है। एक हमारा सीएनसी लेथ होता है, दूसरा हमारा मैनुअली ऑपरेटेड लेथ होता है। मैनुअली ऑपरेटेड लेथ को फर्दर दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया गया है, स्पेशल पर्पज लेथ और general purpose lathe. Special purpose lathe को फर्दर तीन भाग में क्लासिफाइड किया गया है, production lathe, tracer lathe, tool room lathe. Production lathe भी दो भाग में क्लासिफाइड है, turret lathe, capstan lathe. Manually operated में जन मैनुअली ऑपरेटेड के जनरल पर्पज में बेंच लेथ है और सेंटर लेथ है। अब टाइप्स ऑफ लेथ में जो इम्पोर्टेंट टाइप्स हैं वो ये सात हैं: स्पीड लेथ, इंजन और centre lathe, bench lathe, tool room lathe, capstan and turret lathe, automatic lathe, special purpose lathe. आइए एक एक करके इनके बारे में डीप स्टडी करते हैं। पहला हमारा बेंच लेथ है। It is very small lathe mounted on separately prepared bench और cabinet and used for small precision work. ये जो लेथ होता है ये स्मॉल साइज में होता है और इसका यूज प्रिसाइज वर्कों को कैरी करने के लिए किया जाता है। ये जनरली एक टेबल पर माउंट होता है, इसलिए इसका नाम बेंच लेथ है। चूँकि इसकी साइज स्मॉल होती है इसलिए इसके लिए कोई स्पेशल फाउंडेशन नहीं होती है, इसे बेंच पर ही माउंट किया जाता है और काफ़ी प्रिसाइज जो ऑपरेशन होते हैं वो इससे कैरीड आउट किए जाते हैं। एक लेथ का फिगर आपके स्लाइड में मैंने अटैच किया है, आप इसे देख सकते हैं। इसके फर्दर आगे चलते हैं तो स्पीड लेथ आता है। स्पीड लेथ जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ये थोड़ा स्पीड वर्क्स में इसका यूज होता है और इसमें कैरिएज और लीड स्क्रू लीड स्क्रू जो होता है वो इसमें प्रोवाइड नहीं होता है। इसमें टू और थ्री स्पिंडल स्पीड इसमें अवेलेबल होती हैं, जिससे इसमें कोन पुली का अरेंजमेंट होता है। इसमें गियर अरेंजमेंट नहीं होता है, इसमें कोन पुली का अरेंजमेंट होता है और सम स्पेसिफाइड स्पीड लिमिट होती है जिस पर इसकी वर्किंग होती है। इस lathe machine से हम जनरली वुड टर्निंग, पॉलिशिंग और मेटल स्पिनिंग का कार्य करते हैं। फर्दर टूल रूम लेथ आता है। टूल रूम लेथ इसे क्यों करते हैं? जनरली इसे एक रूम में स्टेबलाइज किया जाता है, जैसा कि आपने अपने कॉलेजेस में वर्कशॉप में देखा होगा।
रूम में स्टेबलाइज करने का मतलब यही है कि इससे काफ़ी प्रिसाइज वर्क किया जाता है। एरर्स को कम करने के लिए इसे एक रूम में स्टेबलाइज कर इस पर वर्क परफॉर्म किया जाता है। और जो मैंने अभी बाकी के दो लेथ की चर्चा की, स्पीड लेथ और बेंच लेथ, उनसे ज़्यादा अटैचमेंट इसमें प्रोवाइड होते हैं। जैसे हमारा टर्निंग अटैचमेंट होता है, फॉलोअर रेस्ट होता है, कॉलेट्स होते हैं, चक होते हैं। और जो इसमें बेड होता है वो बाकियों के रिलेटिव में थोड़ा स्मॉल होता है। इससे जनरली टूल्स बनाए जाते हैं, क्योंकि टूल्स की एजेस शार्प होनी चाहिए, काफ़ी स्पेसिफाई होते हैं टूल्स, क्योंकि उससे अन्य ऑपरेशन को कैरिंग किया जाता है, इसलिए इसे टूल रूम लेथ कहा जाता है। आगे देखते हैं, आगे हमारा सेंटर लेथ होता है। ये भी टूल रूम लेथ के सिमिलर होता है। इसमें दो सेंटर होते हैं, एक लाइव सेंटर होता है, एक डेड सेंटर होता है, जिसके बीच हम वर्क पीस को होल्ड करते हैं और हम अपना ऑपरेशन कैरी करते हैं। इसमें जो अटैचमेंट्स होती हैं वो सभी टूल रूम लेथ के इक्वल होती है। आगे हम बात करते हैं टरेट लेथ की। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है turret lathe, examination point of view से भी और इंटरव्यू पॉइंट्स ऑफ व्यू से भी। इसमें बेसिकली ये जो है हेक्सागोनल शेप का, इसे हम टरेट कहते हैं। और इसमें ये क्यों है मैं आपको बताता हूँ। ये जो आपको हेक्सागोनल शेप दिख रहा है, इसको आप देख रहे होंगे कि इसके जितने भी एजेस हैं उसमें अलग-अलग टाइप के टूल लगे हैं। यहाँ पर जैसे बोरिंग बिट, यहाँ, यहाँ पर ये बोरिंग बिट है, ये रिमिंग का है, ये रिसेस का है, ये टैप का है, यहाँ देखिए ड्रिल का है, ठीक है। और यहाँ हमारा चक में वर्क पीस होल्ड रहता है। तो ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जहाँ पर एक ऑब्जेक्ट में हमें एक से अधिक ऑपरेशन को कैरी करना है, तो वहाँ पर जो हमारा टूल पोस्ट है, यदि हम उसमें एक टूल को एक ऑपरेशन करेंगे, एक टूल निकालेंगे, दूसरा टूल लगाएंगे, दूसरा ऑपरेशन कैरी करेंगे, तो इस तरीके से हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्टेज होगा। तो इस टरेट का यूज किया जाता है जिसमें एक साथ नंबर ऑफ टूल्स को होल्ड किया जा सकता है और ऑपरेशन को जल्दी से कैरी किया जा सकता है। इसलिए इसका नाम टरेट लेथ है, क्योंकि इसमें ये स्पेशल अटैचमेंट जो ये टरेट होता है, आपको मैं इस फिगर में दिखा रहा हूँ, इसका यूज किया जाता है। अब टरेट लेथ के बारे में हम थोड़ा डीप स्टडी करेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसे जनरली सभी ऑपरेशन, टर्निंग हो गया, बोरिंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, थ्रेड कटिंग हो गया, फेसिंग हो गया, ये सभी ऑपरेशन किए जाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो आपका ये टरेट लेथ होता है, इसमें ये जो कैरिज है, कैरेज सैडल के ऊपर होता है डायरेक्टली। जो हमारा टूल पोस्ट वगैरह होते हैं वो सभी सैडल के ऊपर माउंटेड होते हैं, जिसके कारण हमारा कैरेज जो थोड़ा हैवी होता है। ठीक है, तो आगे देखते हैं। आगे उसी टरेट लेथ का थोड़ा और डिस्कशन है। These mechanics are capable of carrying out multiple cutting operation in same work piece. जैसा कि मैंने बताया, इसमें एक से अधिक कटिंग टूल को माउंट होता है, जिससे हम एक से अधिक मल्टीपल ऑपरेशन सेम टाइम पे समय को बचाते हुए कर सकते हैं। Several cutting tools are mounted on tetra, penta और हेक्सागोनल टरेट। जैसा मैंने बताया कि जो टरेट होता है वो हेक्सागोनल शेप का भी हो सकता है, पेंटागोनल शेप का भी हो सकता है, टेट्रागोनल भी होता है। हमारे ऑपरेशन के रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम उसका सिलेक्शन करते हैं। These tools can be rapidly brought into action against the workpiece one by one, indexing the turret. अब जो हमारा टरेट होता है, जो हमें ऑपरेशन करना है, तो टरेट क्या होता है, वो 360 डिग्री पर रोटेट कर सकता है। तो हम एक ऑपरेशन कैरी कर लिए, टरेट को रोटेट करके दूसरा टूल हम वर्क पीस के कांटेक्ट में लाते हैं, जिससे फर्दर ऑपरेशन को कैरी किया जाता है। ये टरेट लेथ का ओरिजिनल फिगर है, आप इसे देख सकते हैं। आगे चलते हैं। उसके बाद हमारा एक आता है capstan turret lathe, capstan lathe. तो कैप्स्टन लेथ भी टरेट लेथ के सेम होता है, बस अंतर क्या होता है कि जो हमारा टरेट लेथ होता है उसमें जो हमारा टरेट होता है वो सीधे सैडल पे माउंट होता है, लेकिन कैप्स्टन लेथ में यहाँ पर ये आपको दिख रही होगी, ये एक वे दिया है, स्लाइडिंग वे होता है ये, इसके इसके बीच में ये आपका ये वाला, ये वाला आपका, ये एक स्लाइड एक्स्ट्रा प्रोवाइड की जाती है, बस इसमें यही डिफरेंस होता है। अब देखते हैं इसके क्या बेनिफिट है। इसके बेनिफिट ये हैं कि जो हमारा टरेट लेथ था उसमें ये स्लाइड नहीं था, जिसके कारण हमारा इसको मूव, टूल को मूव कराने के लिए करेज को, जो हमारा कैरिएज होता है इसके ये हैंडल को पूरा मूव कराना पड़ता था, जो कि काफ़ी हैवी पड़ता था और इसमें ऑपरेटर का एफर्ट जो है वो ज़्यादा लगता था। और इसमें इस वेज को ही मूव कराने से हमारा टूल मूव करता है, इसलिए इसमें थोड़ा एफर्ट कम लगता है और प्रोसेस हमारा जल्दी से हो जाता है। आगे देखते हैं, ये हमारा कैप्स्टन लेथ का फिगर है, इसे आप देख सकते हैं। आइए कैप्स्टन एंड टरेट लेथ में अंतर देखते हैं। तो turret head, turret head round और स्क्वायर और हेक्सागोनल किसी भी तरीके से होता है, मैं बताया आपको। Is mounted on auxiliary slide, जैसा मैंने बताया कैप्स्टन लेथ में ऑक्सिलरी स्लाइड होती है that moves on guide ways, जो गाइड वेज पर मूव करती है, जो कि सैडल पर प्रोवाइड किया होता है। और जो टरेट होता है वो सीधे सैडल पर माउंट होता है, जिसके कारण ये थोड़ा हैवी होता है। दूसरा, जो टरेट लेथ होती है वो सीधे सैडल पर माउंट होती है, इससे रिजिडिटी होती है टूल्स में, जिसके कारण वाइब्रेशन को वो एब्जॉर्ब करता है। और जो हमारा ये कैप्स्टन लेथ होता है, <clears throat> ये <clears throat> हमारा कम रिजिड होता है क्योंकि इसमें ऑक्सिलरी स्लाइड होती है। आगे देखते हैं और अंतर को देखते हैं हम। Tool travel is limited because of auxiliary slide traverse limitation. क्योंकि इसमें ऑक्सिलरी स्लाइड होती है तो ऑक्सिलरी स्लाइड जहाँ तक मूव कर पाती है वहीं तक हमारा टूल मूव करता है, इसलिए जो इसकी ट्रेवलिंग होती है टूल की वो थोड़ी टरेट लेथ की अपेक्षा कम होती है। जहाँ जो हमारा टरेट लेथ होता है उसमें जो टूल का ट्रेवल होता है वो एंटायर बेड लेंथ पर होता है। टूल फीडिंग इज फास्ट. अब जाहिर सी बात है कि टरेट लेथ में हमारा जो सैडल पर ही माउंट होता है टूल, जो कि एक हैवी होता है, तो टूल को फिट करने में समय अधिक लगता है और गाइड वेज के द्वारा टूल को फिट कराने में ऑपरेशन के समय में समय कम लगता है, इसलिए कैप्स्टन लेथ में जो प्रोसेस होता है वो थोड़ा फास्टर होता है टरेट लेथ की अपेक्षा में। और दोनों ही लेथ में बता दूं मैं कि इन दोनों ही लेथ, चाहे वो कैप्स्टन लेथ हो चाहे वो टरेट लेथ हो, इसमें टेलीस्टॉक का यूज नहीं होता है। आगे जो फर्दर क्लासिफिकेशन है वो ऑटोमेटिक लेथ है और स्पेशल पर्पज लेथ है। तो automatic lathe generally computer control lathe होती हैं, जिसमें सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होता है। और मैं इसमें एक आपको बता दूं, ये जो ऑटोमेटिक लेथ होती हैं जनरली मास प्रोडक्शन में यूज होती हैं और इनका साइज़ थोड़ा बड़ा होता है। Special purpose lathe, special purpose lathe special purposes को परफॉर्म करने के लिए बनाई जाती हैं। आगे ऑटोमेटिक लेथ के मैंने कुछ क्लासिफिकेशन चार्ट को दिखाया है जो कि लगभग सिमिलर हैं जितना अभी तक हमने डिस्कशन किया। बस अंतर केवल इतना होता है कि जहाँ पर हम मैनुअली वर्क कर रहे थे वहाँ पर हमारा कंप्यूटर कंट्रोल होता है और ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर हमारा जो lathe machine का क्लासिफिकेशन था वो ख़त्म होता है। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू. इसी प्रकार के इंटरेस्टेड टॉपिक को देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.